Hello and welcome to your favorite channel, Brain O Solution. देखो बच्चों, आज हम करेंगे question number 3. क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि pi is defined as a ratio of circumference to the diameter. मतलब क्या है? कि pi को हम लिख सकते हैं, pi is equal to c upon d के form में. ठीक है, clear है? लेकिन ये कह रहे हैं कि ये बेटा थोड़ा सा contradictory बात हो गए. contradictory कैसे हो गए? कि देखो तुम्हारा जो c होता है. ठीक है? वो भी ये क्या है? अगर मैं pi की बात करते हूं, तो pi कह बेटा? pi एक irrational number है. ठीक है? pi राशनल number है. वो तो सबको पता है, ठीक है? लेकिन यहाँ पर देखो, अगर तुम right inside की बात करते हो, तो ये क्या है? ये p by q के form में c upon d क्या है? p upon q के form में तो ये क्या है? ये तो एक राशनल number हो गया, तो ऐसा कैसे हो गया? कि एक राशनल number, राशनल number के बराबर हो गया. ये contradictory चीज़े, इसको तुम justify करो. question का पहले तो मतलब समझ लो, ठीक है? तो देखो बच्चो, अब हम ये देखते हैं, कि हमको पता है कि pi is equal to c upon d. ठीक है? clear है? अब suppose करो, d क्या है? बच्चो, d तो length है ना diameter की, किसी भी circle के जो diameter है, उसकी length है, ठीक है? तो ऐसा भी तो हो सकता है बेटा, कि जो diameter की value हो, वो suppose करो 0.09, 009, 009, 009, ठीक है? इस तरीके से ये value चलती है, है कि नहीं? तो ये क्या है बेटा? यहाँ पर अभी तो ये जो value है, ये क्योंके देखो, non-terminating है, non-recurring है, तो ये irrational number हो गई, है कि नहीं? ना तो ये खतम हो रही है, ना ही repeat हो रही है, ठीक, लेकिन मैं क्या लिख सकती हूँ? मैं D की value को approximately 9.1 भी लिख सकती हूँ? है कि नहीं? ठीक है, तो देखो, या फिर मैं इसको D की value 9 भी लिख सकती हूँ? है कि नहीं मैंने क्या करता, D की value 9 लिखती, ठीक, तो इर राश्नल number को मैंने approximate form में एक rational number बना दिया ठीक है clear अब तुम यह देखो बेटा कि हमको पता है c upon d की value ठीक अगर suppose करो c तुम्हारा एक irrational number है ठीक है और d तुम्हारा एक rational number है तो कभी भी बेटा irrational upon rational होता है तो answer क्या आएगा irrational आएगा ठीक अगर तुम्हारे पास है c upon d c है तुम्हारा rational और d है तुम्हारा irrational हाँ तो यह answer क्या आएगा तो भी answer बेटा हमेशा irrational ही आएगा ठीक है clear है लेकिन एक और वो लो case अगर तुम्हारे पास c upon d है c भी तुम्हारे पास irrational और दी भी तुम्हारे पास Irrational है तो इस केस में क्या होगा अंसर इस केस में ऐसा होगा ऐसा भी हो सकता है क्का आंसर तुम्हारे पास इyर्राशनल डॉट या अभी गता प Israeli केस को हटा है तो तुम्हारा आंसर इर्राशनल लाएगा ठीक है लेकिन अब तुम इसको लिखोगे कैसे यह तो तुम्हें समझाने की बात हो गई ठीक लिखेंगे कैसे हम हम इसको देखो तुम कह सकते हो इदर या तो सी और डी सॉरी है ना या तो सी या तुम्हारा डी या फिर क्या इदर सी और डी और बोथ आफ दिम कें बी इर्राशनल ठीक है तो तुम्हारा आंसर क्या होगा तो तुम्हारा आंसर जो पाई आया है वो भी इर्राशनल हो जाएगा ठीक है क्लियर है आई होब तुम्हें अच्छे समझना होगा अब आज ओ तुम इसके कृश्चन नामबर फोर्थ पे